है नभसकार तमाम न्यूस चैनल से जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी ख़बर है बहुत बड़ी ख़बर इसलिए क्योंकि तमाम न्यूस चैनलों पर जो मेंट स्ट्रीम ERIC Training Channel है उन पर पाबंदि की मांग की पर उनकुष लगाने के ऐसे उस भावना कुछ पहँंचा रही थी, इस लिए एक याज का दाखिल की गई थी, और आज इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई, लेकिन इस मामले में सुनवाई की दौरान आज सर्कार भी पेश हुई, सरकार की तरफ से क्या दलिल दे गई? सरकार ने कहा कि अगर electronic media पर आप अंकुष लगाते हैं तो जरूरी है कि उससे पहले आप social media पर आप अंकुष लगाएं social media platforms जैसे की Twitter, जैसे की Facebook, जैसे की Instagram, जैसे की YouTube इन तमाम चीजों पर पहले अंकुष लगाने की जरूरत है आज Supreme Court में सरकार ने कहा है कि इसके लिए जरूरी है कि आप या तो कोई guidelines बना दे या फिर Amicus Curie का गठन कर दे ताकि वो कोई नई guidelines तैयार कर सके या फिर Supreme Court अपनी तरब से कोई समिती बना दे जो समिती ये तैय करे कि पहले हम social media को कैसे regulate करेंगे दरसल यहां regulate करने के बात आ रही है कि कैसे social media को regulate किया जाएगा उनके लिए क्या guidelines है क्योंकि आभी social media पर आप देखेंगे बहुत सारी ऐसी खबरे आती हैं बहुत सारी fake news ऐसे आती हैं जिनका कोई सरुकार नहीं होता fake news की वजहां से आपने देखा कई जगों पर हिंचा की खबरे आई डंगे हो जाते हैं कई लोग उन खबरों में ऐसे फस जाते हैं कि वो कुछ कर बैठते हैं और जो mainstream के news channel हैं उनकी छवी को धक्का लग रहा है इसकी वजहां से आज सरकार ने ये कोड के भीतर कहा है कि आप या तो amicus security बना दे या फिर आप कोई समयती बना के इसके regulation के लिए कोई guideline टे करें बड़ी बात आपको ये भी बता देते हैं कि दरसल अभी आपको भी बता होगा कि हाली में एक खास समुदाए के लोगों ने एक मस्जित में रुक कर एक मरकज में रुक कर वहाँ पर नमाज अता की थी और ये खास तोर पर तब की गई थी जब lockdown चल रहा था लोगों की भीड एकठा होने पर मनाही थी पाबंदी लगा दी गई थी और उस तोरान लोगों की भीड जुट रही थी यहां तक की सरकार से, पुलिस से, कानून से छिप कर ये सब कुछ खेल चल रहा था धार्मी कायोजन हो रहे थे और कुछ चैनलों ने इसे बहुत ज्यादा प्रसारित किया, कुछ चैनलों ने इसे इस पर बहुत सारी खबरे की इसी वजहां से धर्म विशेश के लोगों ने इस पर आप्रति जाहिर की थी और तब मांग की गई थी कि electronic मीडिया पर अब जरूरी है कि अंकुष लगा देना चाहिए सबसे बड़ी बात कि जो सुप्रीम कोर्ट में आचिका डाली गई थी उसमें सिर्फ एक चैनल का नाम था कुछ पाबंदियों की वजह से हम उस चैनल के नाम का जिक्र नहीं कर सकते लेकिन हम आपको इतना बता देते हैं कि उस एक चैनल की वजह से सभी चैनल उपर खत्रा हो गया था लेकिन अब चुँकि इस मामने में सरकार पार्टिक बन गई है और सरकार ने खुद सुप्रीम कोर्ट में जाकर कहा है कि जरूरी है कि सबसे पहले आप सोशल मीडिया पर अंकुष लगाए ताकि सरकार क्योंकि मजबूर है सरकार सोशल मीडिया पर सीधे कोई आक्षन नहीं ले सकती इसलिए जरूरी है कि सुप्रीम कोर्ट अपनी अगवाई में या अपनी निगरानी में कोई रेगुलेशन तयार करे कोई ऐसी रेगुलेटरी बोर्ट बना दे जिसकी वजह से कोई गाइडलाइन बन जाए जल्दी और सरकार के लिए आसान हो कि वो कैसे सोशल मीडिया को मॉनिटर कर सकती है इस वजह से फिलाल न्यूज चैनलों के लिए रहत भरी खबर है क्योंकि सरकार की इस कोशश की वजह से या सरकार के इस मांग की वजह से या पार्टी बनने की वजह से उन पर किसी तरह का अंकुष्ट लगने नहीं जा रहा है